हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस, आज मैं आप लोगों को angel one app से ऑप्शंस पे ट्रेडिंग कैसे करते हैं वो मैं आज आप लोगों को सिखाने वाला हूं। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताने वाला हूं कि सी और पी क्या होता है, यानी कि कॉल और पुट होता क्या है, ये हम सीखने वाले हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आपको ये वीडियो अंत तक देखना है। अगर आप ये वीडियो अंत तक देखेंगे तो डेफिनेटली आप सी पी को आसानी से समझ जाएंगे और आप जो है इसके बेसिस पे ट्रेडिंग करना सीख जाएंगे। तो ध्यान से आपको ये वीडियो देखना है। तो पहले आप ये समझिए सी मतलब क्या होता है। सी मतलब होता है कॉल, ठीक है, और पी मतलब होता है पुट। अगर आप सी बाय करेंगे तो मार्केट ऊपर जाएगी तो आपको प्रॉफिट होगा, या आप इस टाइप से समझ सकते हैं, अगर मार्केट ऊपर जा रही है तो आप सी बाय करेंगे, अगर मार्केट नीचे गिर रही है तो आप पी बाय करेंगे। ये जो चीज़ है मैं ऑप्शंस बायर के लिए बता रहा हूँ। जैसे कि आपको पता होना चाहिए ऑप्शंस पे दो सेगमेंट होते हैं, एक होता है ऑप्शंस बायर और एक होता है ऑप्शन सेलर। ऑप्शंस बाइंग अगर आप करेंगे तो आप मिनिमम अमाउंट से भी कर सकते हैं। अगर आपके पास एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार रुपये है तो भी आप ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ऑप्शन सेलिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मैक्सिमम अमाउंट चाहिए। आप अप्रॉक्स आपके पास एक लाख, डेढ़ लाख रुपए है, एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये से हम ऑप्शन सेलिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शंस बाइंग पे हम लो कैपिटल से ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं, ऑप्शन सेलिंग के लिए हमारे पास हाई कैपिटल चाहिए, ठीक है। मैं अभी इस टॉपिक पे आपको क्या सिखा रहा हूँ, सी और पी। तो सी मतलब होता है कॉल, और कॉल बाय हम तब करेंगे जब मार्केट हमारा ऊपर जाएगा, और पुट बाय हम तब करेंगे जब मार्केट हमारा नीचे गिरेगा। सिंपल है, एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप सीख जाएंगे। अब चलिए मैं आपको प्रैक्टिस कराता हूं। अब आपको कोई सा भी कॉन्ट्रैक्ट, अ, सर्च करना होगा। तो अभी हमारा निफ्टी फिफ्टी का प्राइस चल रहा है सत्रह हज़ार एक सौ चौंसठ का। तो हम सिंपली सत्रह हज़ार का एक कॉन्ट्रैक्ट सर्च करते हैं। तो ये हमने सर्च कर दिया। सर्च करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है सी और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है पी। सी बाय करेंगे तो मार्केट ऊपर जाएगी तो हमको प्रॉफिट होगा, पी बाय करेंगे तो मार्केट नीचे गिरेगी तो हमको प्रॉफिट होगा। तो अभी हम जो है सी बाय करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, सिंपली सी को क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ आपको दो ऑप्शंस दिखाई देगा, एक बाय और एक आपको दिखाई दे रहा होगा सेल। ठीक है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया हम एक ऑप्शंस बायर हैं तो हम हमेशा जो है बाय के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे। और अगर आपका व्यू ये है कि मार्केट नीचे गिर रही है तो आप क्या करेंगे, पी को क्लिक करेंगे और पी भी सेलेक्ट करेंगे तो भी आप जो है बाय के ऑप्शंस को क्लिक करेंगे, आप सेल के ऑप्शंस को क्लिक नहीं करेंगे। मेरे कहने का मतलब आप समझिए, अगर मार्केट ऊपर जा रही है तो आप सी बाय करेंगे, मार्केट नीचे गिर रही है तो भी आप पी बाय करेंगे। ध्यान रखिएगा यहाँ सेलिंग वाला कोई ऑप्शन नहीं है। ऑप्शन बायर हो आप तो सी बाय करोगे और पी बाय करोगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब आपको इधर कुछ भी नहीं करना है, सिंपली बाय के ऑप्शंस को क्लिक करना है। उसके बाद इस टाइप का इंटरफेस आएगा। उसके बाद यहाँ आपको लॉट साइज डालना है, आप जितने भी लॉट पे बाय करना चाहते हैं वो ऐड कर देना है। उसके बाद यहाँ लिमिट और मार्केट ऑर्डर का ऑप्शन आ रहा होगा, तो आप लिमिट ऑर्डर पे भी ट्रेड कर सकते हैं, आप मार्केट ऑर्डर पे भी ट्रेड कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली बाय के ऑप्शंस को क्लिक करना है, कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक करना है, आपका ऑर्डर जो है मार्केट पे प्लेस हो जाएगा। तो ये आसान प्रोसेस है गाइस, यह प्रोसेस आप भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। ठीक है, और कुछ भी क्वेरी होगी तो आप जो है कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हैं। इस वीडियो पे मुझे सिर्फ आप लोग को सी और पी सिखाना था, जो कि मैं आप लोग को सिखा दिया। ठीक है, एक दो बार ये वीडियो आप देखेंगे तो और कंप्लीट आप चीज़ें सीख जाएंगे। ओके, तो चलिए बाय, नए वीडियो पे मिलते हैं।